Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. मेरा नाम है रोहिद सच्देवा. आज हमें कॉमन डाउट अड्रेस करेंगे जो हमें शॉप में बहुत ओफन फेस करने को मिलता है. डे क्रीम्स, नाइट क्रीम्स. क्या हमें दोनों लेना जरूरी है? सिरफ हम डे क्रीम नहीं दे सकते हैं, वो हम नाइट में भी लगा लेंगे. ये बहुत ओफन हमें फेस करने को मिलता है. कस्मर का, कस्मर चाहता है कि हमें कम से कम प्रड़क्ट्स देने पड़ें. वो भी अपनी जगा सही है, बट हमें समझना पड़ेगा हमारी स्किन की ज़रूरत अलग है. दिन में हम बाहर निकलते हैं, हम सान पे भी एक्स्पोज होते हैं, पॉल्यूशन भी होता है. तो डिक दीन का काम ये होता है कि वो हमें सन से प्रोटेक्ट करता है, उसमें SPF होता है, उसका टेक्शर बहुत ही लाइट मेट होता है. जिससे ये होता है कि हमारे को बिल्कुल भी स्टिकी फील नहीं होता, हम एजली उपर उसके संस्प्रीन भी लगा सकते हैं. इसके अलावा उसके सबसे जरूरी काम होता है वाइट नहीं, जब हम बाहर निकलते हैं, वो हमारे फेस पे एकड़म ग्लो दे देता है. On the other side, जब हम night cream लेते हैं, night cream का texture थोड़ा सा heavy होता है, night cream का काम यह होता है हमारी skin को repair करना, वो हमारा night mask की तरह काम करता है, हमारी skin को moisture भी देता है और साथी साथ toning और tightening का काम भी करता है, वो काम day cream नहीं कर सकती, इसलिए हमारे को day और night cream दोनों अलग-अलग लेनी पड़ night cream लेने जाए, night cream भी जरूर ले, आपकी skin का texture में आपको difference दिखना शुरू हो जाएगा बहुत ही जल्दी, night cream अगर देखा जाए हमारे ले day cream से भी ज़्यादा जरूरी होती है, because night में हमारी skin बिल्कुल free होती है, और जब हम night cream लगाते हैं, वो हमारे को pillow wrinkle से भी protect करती है, तो night cream जरूर ले, so next time जब आप अपनी day cream लेने जाए, आपको ये पता होना चाहिए, night cream भी उत्रे ही जरूरी होती है, सिरफ day cream आपको वो फायदा नहीं दे सकती, जो combine करके night cream दे सकती है, I hope आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी और थोड़ी सी भी helpful लगी होगी, आप चाहे तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारी वीडियो को शेयर कर सकते हैं, until next time, this is your host, वोईत सिर्च देवा, अपकोई बाए